जये स्री कृष्णा दोस्तों यूटूब जैनल शृष्टी ज्यानमाप सबका स्वागत है दोस्तों आज का जो विशा है वो स्रावन सोमवार स्रावन पूरणिमा के उपर है सास्तरानूसार यदी पूरणिमा के दिन सोमवार पड़े या अमविश्या के दिन सोमवार पड़े तो वो तिथी अपने आप में अधवुद हो जाती है खल स्रावन सोमवार है पाँचवा अन्तिम सोमवार है साथ सेहतालीस के बाद स्रावन नक्षतर लगेगा जो चंद्रमा का नक्षतर है रात्री तक रहेगा तो पूर्णिमा के तिथी पर यदि मादुरुगा को खीर का भोग लगाया जाए खीर जो है उगाय के दूद, चावल, शक्कर, थोड़े से काले तिल डालियेगा और मादुरुगा को भोग लगाएं, मंदिर में दान करें, घर पर भी खाएं तो इस से पित्री दोस्त से शान्ती मिलती है, पित्री दोस्त कम होने लगता है पित्रों के गिरपा बनने लगती है, सोमवार के दिन मैं ने पूजा का समय बताया है ब्रहमु मूर्थ में कीजिएगा सुबह साथ से लेकर 9 बजे तक 9.30 बजे तक पूजा ना करें क्योंकि रहुकाल का समय रहता है पूजा विर्थ जाएगी और कल राखी का भी त्योहार है और पूर्णी माति थी सुमवार सबकुछ अद्बुद है तो इसके लिए आप इस समय का फायदा उठाएं यदि आपके बेहन हो और उसके लड़के को या कहने का मतलब है भानजे को जीजा जी और बेहन को यदि आप अपने घर पर बुला कर भोजन खिलाते हैं दान देते हैं तो इस से आपका बुद मजबूत होगा भा को भी आप कर सकते हैं यदि भुवा की इस्तिती, बेहन की इस्तिती मजबूत नहीं है तो आपका बुद पीडित होगा जो की आपको धन समंधी समस्याएं जरूर देगा बिजनिस में समस्याएं जरूर देगा तो इस दिन का फायदा उठाएं यदि दो पैर में कोई भी बिप्चुक वगएरा आता है तो उसको अवश्य भोजन खिलाईएगा इस से आपके उपर भगवान विश्णू माता लक्षमी की किरपा होगी कल के दिन दान ध्यान अवश्य करें इसका भी करोडो गुना फल मिलता है क्योंकि कहा गया है सास्तरानुसार सोमवार के दिन अमवश्य तिती हो सोमवार के दिन पूरणिमा तिती हो तो उसका फल करोडो गुना मिलता है ब्रह्म मूर्थ में शनान करके भी आप पुन्य प्राप्त कर सकते हैं रात्री के समय आप खीर बनाए भगवान सीव को अरपित करें और रात्री में उसको चांद की चांदनी में रखें सुबह प्राते संपून परिवार गिरहन करें तो इस निरोगीता सुखसानती घर में आने लगती है तो आज का जो विशय था जो ग्यान था मैं आप लोगों को बता चुका हूँ बस वीडियो को आप सेयर करें ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़े ताकि उनको भी ज्यान मिल सके फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैस्री कृष्णा स्री राधे